Warm welcome to Discover Being podcast. और आज से हम अपनी नई जर्नी का स्टार्ट कर ले रहे हैं और इसके अंदर हम आपके जितने एक्सपीरियंसेस होंगे हमारे guest के, उनको आपके साथ शेयर करेंगे ताकि उनके कैरियर्स, उनकी इंडस्ट्रीज़ के अंदर आप लोग अपने कैरियर्स को एक्सेल कर सकें। और इस सिलसिले में जो हमने सबसे पहले guest को बुलाया है, I am very honoured to call him, I am very honoured to host him. He is project director at NIC Hyderabad. He used to be program manager at NIC Hyderabad, NIC Karachi. और अस्सलाम वालेकुम Azfar भाई, कैसे हैं आप?
Thank you.
और ये सबसे पहले तो आप मुझे बताएं कि आपका ये जो Hyderabad से कराची का जो सफ़र रह रहा है, इसको आप किस तरीके से इतना ज़्यादा हेक्टिक जो है वो इसको कंटिन्यू करते हैं?
इसमें ये होता है कि इंसान को गोल ओरिएंटेड होना चाहिए।
हम्म
I think so Hyderabad के लिए एक गिव बैक है मेरा तो in personal capacity as well. I was born in the city, I really like the city.
hmm
हम सब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए कराची आए हैं, सो it's good, it's मज़ा आ रहा है। और जैसे कराची था, कराची के एक डिफरेंट डायनामिक्स हैं, Hyderabad की डिफरेंट डायनामिक्स हैं। प्रॉब्लम मैं जिस करियर की स्टेज पे आ गया हूँ, specially in terms of incubation, मैं रियली चाह रहा हूँ कि वो हम अब बिल्ड करें from a very basic level.
हम्म
जब that's why मेरा यूनिवर्सिटी इंटरेक्शन भी रहा है ज़्यादा, तो uh, कराची में बहुत मौके मिल जाते हैं।
हम्म हम्म
आज भी हम कराची की मार्केट से मैं जुड़ा हुआ हूँ, ज़ाहिर है family, friends, everyone in Karachi, but Hyderabad needs, Hyderabad and other cities as well need that platform.
hmm हम्म
और अगर आप NIC Hyderabad को देखें ख़ास तौर पे, तो शायद कराची के लिए NIC Karachi ज़ाहिर है it's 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 also brilliant brilliant project, लेकिन Hyderabad के लिए तो एक बिल्कुल ही कटिंग एज है, क्योंकि वहाँ तो बहुत डिप्राइव्ड है, तो इंजॉइंग it really.
हम्म हम्म हम्म। अच्छा सर भाई, आपने जो है वो करा जिक्र किया कि आप Hyderabad में आपकी पैदाइश हुई थी, तो आपकी एजुकेशन के हवाले से पता करना चाहेंगे कि आपका स्टार्ट जो है वो कराची से हुआ था या Hyderabad में ही आपने अपनी अर्ली एजुकेशन?
हाँ, सो मेरी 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 फैमिली जो है वो इत्तेफाक से उसने कराची तब आए वो जब मैं, मेरी सारी एजुकेशन यहीं हुई है। मेरी बिल्कुल अर्ली प्री स्कूलिंग जो है वो Hyderabad में हुई है, but everything is in Karachi.
अच्छा, तो Okay, तो आपने जो है वो एज़ पर your profile आपने जो है वो ACC किया हुआ है और आपने, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ग्रीनविच से आपने जो है वो MBA भी किया हुआ है। अच्छा, ये अकाउंट्स और फाइनेंस के साथ साथ ये जो startup कल्चर के अंदर आप अपने आप को Incubation कल्चर के अंदर जो आपने आपको ऐड किया, ये ऐड हुए हैं, ऐड किए गए हैं या फिर एक इत्तेफाक था?
हाँ, ये ये तीनों चीज़ें थी।
हम्म
दूसरा ये था कि फाइनेंस पढ़ा ज़रूर है, फाइनेंस का इंटरेस्ट कभी नहीं रहा इंटरेस्टिंगली।
हम्म। अच्छा, ये हमारे यहाँ Pakistan में है या ओवरऑल एक फिनोमेना है कि जिस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं होता वहाँ पे, या तो हमारे यहाँ तो माँ बाप ज़्यादा तक पुट ऑन कर देते हैं, लेकिन इसके अंदर ग्लोबल फिनोमेना भी है कि जो चीज़ आप में नहीं होता लेकिन किसी ना किसी तरीके से आप उस कल्चर में आ जाते हो या उस पढ़ाई के अंदर या उस इंडस्ट्री के अंदर आ जाते
देखिए आप आप so my parents were always, they are still very supporting people, but हर एक की अपनी एक लिमिटेशन होती है।
हो। हम्म हम्म
लिमिटेशन ये होती है कि I come from a family of medical doctors, everyone is a doctor.
hmm
जब मैं कह रहा हूँ ना एवरी वन, तो मेरे पेरेंट्स डॉक्टर हैं, मेरे चार बड़े बहन भाई हैं, चारों डॉक्टर हैं।
अच्छा।
तो वो इस किस्म के पेरेंट्स रहे कि सबसे छोटा बच्चा है और वो अब हर बच्चे के लिए यही कहा कि जो करना है वो तुम कर लो, जो करना चाहे।
हम्म
उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आती है Pakistan में कि आप आपको बता दिया जाता है, यानी अगर मैं अपना एज ग्रुप देखूं, यानी अर्ली टू थाउजेंड्स में जिन लोगों ने मैट्रिक इंटर वाला टाइम किया है, उन लोगों को ये होगा कि यार इस वक्त क्या आ रहा है नया।
हम्म
सो एक्चुरियल साइंसेस था, ए सी सी ए का ज़माना था, तो आप कहते हैं भाई आप इधर जाएं, एक स्टैंडर्ड बी बी ए ना करें।
हम्म हम्म
उस वक्त एक बच्चे को ना वो माइंडसेट शायद समझ ही ना हो कि मैं क्यों कर रहा हूँ ये, do I have this passion.
हम्म
So मुझे ये अंदाज़ा हुआ to be honest, and I am very vocal about it because now I am in a role जहाँ मुझे लोगों को थोड़ा सा काउंसलिंग भी करनी है in terms of their career. It was a bad decision on my part because accounting और finance was never my cut ना, मेरे लिए नहीं थी।
हम्म
और वही रगड़ रगड़ के टू बी ऑनेस्ट मेरा करियर कोई ज़बरदस्त नहीं रहा उसमें, आ, कोई बहुत अच्छी तरह मैं पास नहीं हो रहा था ए सी सी ए वगैरह में।
हम्म
सो येस, उसको मुझे फ़ायदा हुआ। आज भी मैं देखता हूँ मेरी उन लोगों, एक कॉमन जिसने एम बी ए किया हुआ है उससे अंडरस्टैंडिंग मेरी बहुत अच्छी है फाइनेंस वगैरह की, लेकिन आ, मेरा दिल नहीं था।
हम्म
सो, आप ये कह सकते हैं कि आ, एक जो जिसको काउंसलिंग ना मिली हो तो एम बी ए ने फिर मेरी आसानी कर दी, क्योंकि ज़ाहिर है अगर आप स्पेशलाइजेशन फाइनेंस कर रहे हैं, मार्केटिंग कर रहे हैं, एच आर करें, कुछ भी करें, एम बी ए में आप फिर भी थोड़ा एक जर्नलाइज प्रोग्राम होता है, and then you have exposure, you meet people, तो आपको समझ आ जाता है कि यार मैं इधर नहीं तो कहीं और लैंड करूँगा।
हम्म
मेरा करियर जो है स्टार्ट हुआ है मीडिया से, और मैं essentially marketing, media, communication, com side पे रहा हूँ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में बिफोर दी Incubation वाला टाइम।
हम्म
तो उसमें मेरा ये एडवांटेज हुआ कि Incubation सेंटर्स जो आज भी लोगों को नहीं पता होता, आपको बताना पड़ता है कि जी इंक्यूबेटर ये है, इसकी डेफिनेशन ये है, वहाँ मुझे फ़ायदा ये हुआ कि since I was a people's person, a marketing person, मेरे लिए Business डेवलपमेंट या कोई नई चीज़ को सेटअप करने की वो थी।
हम्म हम्म हम्म
तो जब ये अपॉर्चुनिटी कराची यूनिवर्सिटी में आई, doctor Ata Rahman and doctor Iqbal Chaudhry, they they came up with this project कि भाई एच ई जे या आई सी सी बी एस Karachi यूनिवर्सिटी में एक Incubation सेंटर बनना है।
hmm हम्म।
So they were essentially looking for someone who was who had this marketing background. तो वहाँ मेरा फ़ायदा हुआ, तो वो मुझे आसानी हुई।
अच्छा Azfar भाई, एक सवाल जो है वो हमेशा मेरे जहन में आता है और ये मेरी पर्सनल अगर मैं बात करूँ पोर्टफोलियो के अंदर भी एक चीज़ है कि I never was in support of degrees या एजुकेशन सिर्फ या आपके Skills या आपका एक्सपीरियंस या आपका कैरियर कभी भी जो है वो लिमिटेड नहीं होना चाहिए आपकी डिग्री से। क्या ये चीज़ वाकई में एग्जिस्ट करती है, डिग्री is just a paper और it it values या आपकी इसके अंदर कैरियर के अंदर वैल्यू करता है?
अगर आप मेरे केस में देखें और मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जिसने शायद पहला अपना काम किसी सर्टिफिकेशन में टाइम दिया है और फिर डिग्री की तरफ मूव किया है, तो उसको तो बहुत ज़रूरत थी उस डिग्री की, क्योंकि उसकी उसमें वो रिफाइन नहीं हो सका वो बंदा तब तक जब तक उसको एक एनवायरनमेंट ना मिले where he can और he or she can express himself ना, उसको समझ।
हम्म। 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 hmm.
बट आजकल सो, सो ये मैं बातें सारी कर रहा हूँ पंद्रह साल अट्ठारह साल पुरानी।
हम्म।
अब ये बात और ज़रा यूनिवर्सिटीज़ की रेलेवेंस उस कॉन्टेक्स्ट में मुख्तलिफ कॉन्टेक्स्ट में डिफरेंट डिफरेंट हो रही है।
हम्म।
फॉर एग्जांपल टेक है, टेक टेक बेस्ड जितने भी जॉब्स रोल्स हैं उसमें तो अब इवन आप डिग्री भी ले लें कि आपको कंटिन्यूस लर्निंग की बहुत ज़रूरत है, टेक्नोलॉजीज बदल रही हैं।
हम्म। बिल्कुल।
I think so still for a generalized program you need a good environment, a university. University degree कभी नुकसान नहीं देती।
हम्म।
चार साल है उसको ज़्यादा आप प्रैक्टिकल बना सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि यार आप इंटर कर दिया या आपने ए लेवल्स कर लिया तो आप डिग्री ना लो। और Pakistan जैसी इन्वायरमेंट में हमें एक चीज़ ज़रूर सोचनी चाहिए कि not all people have this privilege कि जिनका एक्सपोजर हो, क्योंकि हमारा एक्सपोजर भी पहली दफ़ा हमें यूनिवर्सिटी में आ रहा होता है।
हम्म।
अब ये ये पूरा आपको सिस्टम से फिर बगावत करनी पड़ेगी, आपको कहना पड़ेगा कि यार इसको अच्छा ईमेल ड्राफ्ट करना आता था जब वो अपने ओ लेवल में था।
हम्म।
Pakistan में ऐसे बहुत कम लोग होंगे कि जो इंटरमेट्रिक कर रहे हैं और उनको बहुत अच्छा ईमेल ड्राफ्ट करना आठवीं में आ जाए। अनफॉर्चुनेट है लेकिन नहीं आता। ये चीज़ें आप यूनिवर्सिटी में समझ रहे होते हैं कि भाई मुझे अच्छा ईमेल ड्राफ्ट करना है, मुझे कम्युनिकेशन कैसे करनी है। सो इस एनवायरनमेंट के लिए यूनिवर्सिटी ज़रूरी है, लेकिन अब Certifications बहुत इंपॉर्टेंट है और and we know all know के यूडेमी, कोर्सेरा, एडेक्स, इन प्लेटफॉर्म्स के आने के बाद all all the more reason कि इतनी बड़ी बड़े बड़े बड़ी आईवी लीग्स ने भी अपनी सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स पुश करना शुरू कर दिए।
अच्छा तो भाई इसके अंदर जो है वो एक यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है, उसके पास एक जहन में आइडिया है, आप उसको किस तरीके से एलेबरेट करेंगे उसकी पूरी एक जर्नी को? मैं पूछना चाह रहा हूँ कि startup की जो एक पूरी जर्नी है वो किस तरीके से अपने आइडिया को एग्जीक्यूट कर सकता है, उसके लिए क्या क्या प्रोसेस होंगे, किन किन मराइल से उसको गुजरना पड़ेगा, इस चीज़ के बारे में अगर आप थोड़ा सा गाइड करें हमारे स्टूडेंट्स को।
तो तो एक एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो हम दुनिया भर में देखते हैं, right out of university startups ना वैसे ही बहुत कम होते हैं।
हम्म।
हाँ, वो ज़रूर कहते हैं कि जी मार्क ज़करबर्ग ने अपनी डॉर्म में बैठा हुआ था और उसने ये किया और उस पर मूवी भी बन चुकी है, उसका अपना आइडिया था, किसका था क्या, वो सारी एक स्टोरी है।
हम्म। हम्म।
बट वो किस में था, किन जगहों पे थे, आईवी लीग्स में थे, किसी कोई हार्वर्ड में बैठा था, कोई बर्कली में था, कोई कहीं था।
हम्म।
उनका एक्सपोजर अलग था। यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स Pakistan में या जो ख़ासतौर पर ऐसी इन्वायरमेंट में है जिनको प्रैक्टिकल समझ नहीं है, लेन देन की समझ नहीं है। मैं अक्सर यही कहता हूँ कि लोग अमेरिका या या सिलिकॉन वैली मॉडल Pakistan में इसलिए भी नहीं चलता कि अमेरिका में आप कम्युनिटी सर्विस करते हैं।
हम्म।
बच्चा एक चौदह साल का, पंद्रह साल का बच्चा या लड़की या लड़का किसी लाइब्रेरी में काम करेगा, बेबी सिटिंग करेगा, जो है ना मॉम एंड पॉप शॉप्स में बेसिक सेल्स का काम कर रहा होगा।
हम्म।
यहाँ हम नहीं करते, हम पब्लिक डीलिंग उस तरह की करते नहीं है।
हम्म।
तो आइडियली किसी यंग, मैं ये डिस्करेज नहीं करूँगा, बहुत startups Pakistan में भी हैं जो यूनिवर्सिटी के ही स्टूडेंट्स ने अच्छे बना लिए।
हम्म।
वो अपना एफ वाई पी अक्सर होता है, final year project, final year project जो है वो एक इम्पॉर्टेंट होता है, सिग्निफिकेंट होता है, सातवें आठवें सेमेस्टर का होता है। उसको फोकस करते हुए अगर वो उस पर काम करें then it can be a startup.
हम्म।
Not necessarily कि वो उसमें कामयाब हो जाएं, बट उनके पास चांस होता है। अच्छे startups हैं, मैं कुछ के नाम भी ले लूँगा।
हम्म।
For example right out of university Y पे एक प्रोडक्ट है जो एग्रीगेटर है बेसिकली म्यूचुअल फंड्स का।
हम्म।
हबीब यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे फुरकान और उनके साथ सरफराज, उन दोनों फाउंडर्स ने बिल्कुल यूनिवर्सिटी के बाद बनाया, इन्वेस्टमेंट भी मिली है, फाउंडर्स भी बहुत ब्राइट हैं, काम बहुत अच्छा कर रहे हैं। शुरू से यूनिवर्सिटी से बिलीफ था उनका, आहिस्ता आहिस्ता प्रोडक्ट भी ट्वीक हो गया।
हम्म।
तो आ, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि एक यंग फाउंडर होना वर्सेस एक right out of university founder होने में फ़र्क है।
हम्म।
आप पाँच साल का तजुर्बा लेते हुए भी एक यंग फाउंडर हो सकते हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ यूनिवर्सिटी के बाद कोई आइडिया पे काम कर रहे हैं तो आपके लिए दुश्वारी सबसे बड़ी होगी कि आपको प्रैक्टिकल या आपको मार्केट की या कमर्शियल वैल्यूज़ नहीं पता हो।
हम्म। अच्छा सर भाई, सबसे पहले तो मैं आपसे ये startup के हवाले से जब हम शुरू कर रहे हैं, एक बड़ा मिसकंसेप्शन है। एक बंदा है, उसके पास पैसे हैं, उसने एक रेस्टोरेंट खोल लिया और उसको भी वो एट टाइम्स startup बोल रहे होते हैं। और एक startup है जो शायद ये है, आई माइट बी रॉन्ग, कि एक ऐसी सॉल्यूशन की तरफ लेके जाना है किसी प्रॉब्लम को कि जो कि इन्वायरमेंट के मार्केट के अंदर या आपकी सोसाइटी के अंदर कोई बेटरमेंट लेकर आए। या फिर एक तीसरी डेफिनेशन है कि जो भी काम आईटी रिलेटेड होगा, चाहे वो सर्विसेज बेस्ड ही हो, वो भी startup है। तो आप startup vs Business को किस तरीके से इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे?
It is such a good question and at the same time such a difficult question to answer, क्योंकि अगर आप दुनिया भर में देखें ना, इंक्लूडिंग Pakistan, तो ये वाली टर्म की ही डेफिनेशन पे ही लोगों का अभी भी एग्रीमेंट नहीं हो रही है।
hmm. हम्म,
फॉर इंस्टेंस, इंडिया ने एक प्रोग्राम, startup इंडिया प्रोग्राम जब बनाया है, तो उन्होंने startup इंडिया प्रोग्राम में बाकायदा startup की नोटिफिकेशन डाली कि startup की डेफिनेशन क्या है।
हम्म। हम्म।
Pakistan में अगर आप जाएं, एस ई सी पी की वेबसाइट पर जाएं and you go into the startup session, बाकायदा एक startup का सेक्शन बना हुआ है, उधर भी उन्होंने startup की डेफिनेशन रखी हुई है।
हम्म।
यूजुअली जो दुनिया में बात होती है वो ये होती है कि कोई प्रोडक्ट, सर्विस नहीं, कोई आप ऐसी टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट बनाएं जो हाईली स्केलेबल हो, जिसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़े और वो कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रही हो थ्रू एन इनोवेशन।
हम्म। हम्म। हम्म।
यूजुअली ये होते हैं startup कि भाई
अच्छा, थ्रू एन इनोवेशन या through an IT?
through through an innovation, and then innovation can be on business process innovation भी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि वो कोई नई ईजाद हो, वो ये ज़रूर हो सकती है कि एक बेसिक, जैसे एयर बी एन बी मॉडल था वो बहुत सिंपल है, आ, आपके पास नेटफ्लिक्स है वो बहुत सिंपल है, उस तरह की सिमिलर चीज़ें स्ट्रीमिंग या कोई और चीज़ें हो रही थी, लेकिन ओ टी टीज़ जो बने, जो ये नेटफ्लिक्स वगैरह कहलाते हैं, ये प्लेटफॉर्म्स एक पर्टिकुलर नीड कि भाई आपका कोई प्राइम टाइम नहीं है, आप जब चाहें आपका प्राइम टाइम है, आप देखना चाहें आप मोबाइल पे देखें, आप अपने सिस्टम पे देखें, जैसे भी देखना चाहें।
हम्म। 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 हम्म।
सो वो बेसिक नीश से वो startup प्रोडक्ट हुआ।
हम्म।
इसमें ये हुआ है कि डेफिनेशन, जब मैं डेफिनेशन का जिक्र कर रहा हूँ तो डेफिनेशन इस तरह की हुई है कि बहुत सारे मुल्कों ने दस साल में कोई भी नई कंपनी बनने जो टेक का काम कर रही हो वो startup कह रहे हैं। कुछ लोग जिसे आपने बताया कि प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहे हैं थ्रू टेक्नोलॉजी, वो startup है।
हम्म। सही।
आ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि प्रोडक्ट बेस्ड, क्योंकि Venture Capitalist, एंजल इन्वेस्टर्स उन्हीं कंपनीज में इन्वेस्ट करता है जो एक प्रोडक्ट हो और जो स्केल या ग्रो करे, यानी आज दो रुपये उसकी मालियत थी, पाँच साल बाद बीस रुपये हो जाए। आपकी जो सॉफ्टवेयर का बिजनेस जैसे हम कह रहे थे, या जो रूटीन का सर्विसेज बिजनेस होता है वो भी ग्रो करता है, लेकिन वो दो रुपये से चार रुपये होता है।
हम्म। हम्म।
कोई इनोवेशन जो ऐसी हो जिसका एकदम मार्केट में इम्पैक्ट आ जाए, इसलिए मैं नेटफ्लिक्स का कह रहा हूँ या गूगल है, अमेज़ॉन है, उनका यही हुआ कि अगर एक साल, दो साल, तीन साल, चौथे पाँचवें साल उनका एकदम जो जिसको कहते हैं ना हॉकी स्टिक ग्रोथ, की आपकी यूँ टिक बन गया एकदम, आपकी हॉकी स्टिक की तरह आगे ऊपर गई, तो वो हॉकी स्टिक ग्रोथ तभी आती है जब आपकी कोई इनोवेशन हो या जो मार्केट ने पहले ना देखी हो।
हम्म। हम्म।
तो ये startup के लिए अक्सर इसीलिए उन कंपनीज को high growth scalable tech product, और टेक इसलिए, टेक्नोलॉजी इसलिए कहते हैं क्योंकि टेक्नोलॉजी से आप पूरे के पूरे ना सिर्फ Pakistan बल्कि दुनिया भर में कोई भी ग्लोबल प्रोडक्ट ज़्यादातर टेक्नोलॉजी का ही बना सकते हैं। ज़ाहिर है आप एक रेस्टोरेंट भी बना लेंगे तो उसकी ग्रोथ में आपको एक और नहीं, और उसको उसको बनाने के लिए फिर वो ब्रिक एंड मोर्टर है तो आपको मुख्तलिफ जगह ब्रांचें खोलनी है, उसमें टाइम लगता है, लेकिन टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट में टाइम नहीं लगेगा।
हम्म। टेक्नोलॉजी। बिल्कुल।
उसका रीसेंट एग्जांपल जो आप सब फॉलो कर रहे होंगे अभी की इसी इसी टाइम की बात है, वो थ्रेड्स का है।
हम्म। हम्म।
अभी फेसबुक ने कहा कि जी हमने ट्विटर का कम, एक कॉम्पिटिटर खड़ा करना है और थ्रेड्स की मिलियंस डाउनलोड हो गई विद इन फ्यू डेज।
That's the start.
तो अज़हर भाई मुझे बताएगा कि startups की कुछ बेसिक टर्म्स होते हैं जो हम लोग अक्सर सुन रहे होते हैं Incubation की ख़ास तौर पे। अ, पहले तो Incubation लफ्ज़ को आप थोड़ा डिफ़ाइन करें एक आम बंदे के लिए, एक ऐसा बंदा जिसको शायद Incubation पहली दफ़ा लफ्ज़ सुन रहा हो, उसके अंदर फिर कुछ डिफरेंट मराइल होते हैं जैसे वीसी होते हैं, अ, इनका क्या रोल होता है, Incubation इटसेल्फ क्या होती है, इसके बाद के प्रोसेसेस क्या होते हैं, और उसकी कुछ जो छोटे छोटे टर्म्स हैं जो शायद किसी को ना पता हो, सीडिंग क्या होती है, फंडिंग क्या होती है, तो इसके बारे में अगर थोड़ा सा हाईलाइट करें ताकि उन लोगों के लिए जिनको पता नहीं है तो वो थोड़ा।
तो हमारी फैमिली क्योंकि मेडिसिन में है तो वो वाली डेफिनेशन मैंने अपने साथ पकड़ ली है, मैं हर एक को वो वाली डेफिनेशन जल्दी में बताता हूँ और वो आम लोगों को समझ भी आती है।
हम्म। हम्म।
जिनके यहाँ भी कोई बच्चे की बच्चा पैदा होता है तो वो अक्सर बच्चे को, हर बच्चे को तो नहीं, लेकिन जो थोड़ा सा वीक होता है उसको इंक्यूबेटर में रख लेते हैं अस्पताल में।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अस्पताल का इंक्यूबेटर सबने देखा हुआ है, ऑलमोस्ट हर एक ने, जिसकी भी कोई नई वहाँ जहाँ बर्थ हुई हो।
बिल्कुल।
अस्पताल का इंक्यूबेटर बच्चे की इनिशियल डेज़ में ख्याल रखता है ताकि वो फिट होके वहाँ से, अगर कोई बच्चा वीक है उसको नशोनुमा सही हो, नरिशमेंट हो, and then that kid is eventually handed over to his parents और बड़े जो भी हैं, कि शुरू में भाई पाँच दिन इंक्यूबेटर में रखा, दस दिन रखा, इस तरह Incubation हो।
हम्म। हम्म।
Business Incubation या टेक्नोलॉजी Incubation एग्जैक्टली ऐसी है। एनी आइडिया और एनी Business और एनी startup that it's जो अपने इनिशियल स्टेज में है, और उसको क्या करना है, उसको एक ऑफिस चाहिए, उसको एक मेंटरशिप चाहिए कि मैं ई कॉमर्स में काम कर रहा हूँ, मुझे ई कॉमर्स की सक्सेस स्टोरीज़ या फेलियर से मुलाकात करनी है।
हम्म। हम्म।
मैं एक टेक्नोलॉजी का ज़िंदगी भर वो रहा, स्टूडेंट रहा, प्रैक्टिशनर रहा, लेकिन मुझे Business का नहीं पता, तो मुझे ट्रेनिंग चाहिए। इसी तरह मुझे जगह के साथ साथ, ट्रेनिंग के साथ साथ, मेंटरिंग के साथ साथ नेशनल एंड इंटरनेशनल एक्सपोजर चाहिए, तो वो भी मैं इंक्यूबेटर के साथ करूँगा। बेसिकली मुझे एक ecosystem of different entrepreneurs चाहिए, वो भी मुझे इंक्यूबेटर में मिलेंगे।
हम्म।
तो उस इनिशियल जो स्टेपिंग स्टोन, जो उसको एक पहला जो रास्ता दिखाना है, उसकी हेल्प करनी है, आइडिया सब उसका होगा, काम वो खुद करेगा सारा, उसको जो शुरू में इनिशियली इनेबल करेंगे ना, और बहुत सारे इंक्यूबेटर्स इंक्लूडिंग आवर्स, वो इवन कंपनी रजिस्ट्रेशन में मदद करते हैं, बेसिक अकाउंटिंग में मदद करते हैं।
हम्म।
तो ये जो बेसिक फंक्शंस जब आपके एक सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन, जिसको बहुत दफ़ा लोग कहते हैं इंक्यूबेटर्स का नया नाम है entrepreneur support organisations as well.
हम्म। हम्म।
तो ये जो सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशंस है इनिशियल डेज़ की, वो Incubation है या इंक्यूबेटर्स है, Incubation Center है या इंक्यूबेटर्स है। दुनिया भर में उसका एक थोड़ा सा एडवांस लेवल भी आ गया है, Pakistan में अभी नहीं आया, जो एक्सेलरेटर्स कहलाते हैं।
हम्म।
यूजुअली उनमें और इंक्यूबेटर्स में फ़र्क ये होता है कि लेटर स्टेज पे आपको इन्वेस्टमेंट भी चाहिए होती है।
हम्म।
तो वंस आप इस इन मरहले में गुजर गए छः महीने की, जब आप कुछ संभल गया आपका Business छः महीने, साल, डेढ़ साल में, then you need investment. जैसे आपने सीड मनी का कहा, वो अक्सर जो इंक्यूबेटर्स में ये फंक्शन होता है वो अक्सर अपने आप को एक्सेलरेटर्स या एक्सेलरेशन स्टेज फॉर startups कहते हैं कि वो फंडिंग भी दे रहे होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत सारे टर्म्स हैं, इसमें प्री सीड कहते हैं, सीड कहते हैं, सीरीज़ ए कहते हैं, उसमें जो है वो सीरीज़ बी कहते हैं, सीरीज़ सी कहते हैं।
हम्म।
यूजुअली इस इसमें इसकी बहुत एक जो कहते हैं रिजिड डेफिनेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है। यूजुअली ये स्टेजेस ऑफ अ startup होते हैं कि यार आप शुरू में हुए तो आपने सीड मनी इन्वेस्ट कर दी, फिर आपके थोड़ा सा जब और ग्रोथ आई तो आप सीरीज़ ए में आ गए, फिर और ग्रोथ आई तो सीरीज़ बी में आ गए।
हम्म।
तो ये स्टेप्स टू ग्रोथ है, स्टेप टुवर्ड्स ग्रोथ है।
हम्म।
और इवेंचुअली दुनिया भर में आपने बहुत सुना होगा ये टर्म होता है, Pakistan में बहुत ही कम हो रहा है इवन मेन स्ट्रीम कंपनीज के लिए, आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर, कि जब ये सीरीज़ इन्वेस्ट जब उनकी इन्वेस्टमेंट सीरीज़ बढ़ गई तो कंपनी ने मार्केट से या स्टॉक मार्केट से पैसे उठाए आ, लोगों के, तो वो आईपीओ कहलाए।
हम्म। अच्छा सर भाई, वैल्यूएशन जो होती है startup की वो किस तरीके से जज की जाती है, उसमें क्या उसके प्रोसेस होते हैं, थॉट प्रोसेस का क्या होता है?
ये बहुत ये then again it's it's a difficult question. Why? Because एक तो there is no one method for valuation.
हम्म।
फिर वैल्यूएशन के मुख्तलिफ मेथड्स के अलावा वैल्यूएशन जो है ना, स्पेशली वो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि वो साइंस भी और आर्ट आर्ट भी है इस सेंस में कि
हम्म।
कभी भी कोई सेटिस्फाई नहीं होता। एक startup है उसको अपनी वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा बढ़ा के बता रहा होता है, एक जो जो ख़ास तौर पे इन्वेस्टर है वो आपकी कम करके वैल्यूएशन बता रहा होता है। यूजुअली वैल्यूएशन मॉडल्स डिफरेंट होते हैं, लेकिन it has to do with the company's growth. अब एक कंपनी उसने अभी ज़ीरो रेवेन्यू कमाया हुआ है, वो अपनी फोरकास्टेड रेवेन्यूज़ की बेस पे आ, अपना सारा फोकस करेगा कि भाई मेरी इतनी फोरकास्ट है, मुझे जो है ना वो आ, मैं अगले साल में एक, एक करोड़ कमाऊंगा, दो करोड़ कमाऊंगा।
हम्म।
उस उन रेवेन्यूज़ को देखते देखते हुए वो वैल्यूएशन होती है उसके डिफरेंट मॉडल्स में।
हम्म।
तो वैल्यूएशन में यूजुअली रेवेन्यूज़ को आप कंसिडर करते हैं एंड then एक इंडस्ट्री का बेसिक मल्टीपल बना लेते हैं। कुछ इंडस्ट्रीज़ जो बहुत हाई ग्रोथ होती हैं उनको फाइव टाइम, आपने सुना होगा टेन एक्स कर दिया, एट एक्स कर दिया, वो मल्टीप्लाई बाय एट, multiply by six, multiply by five.
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
Usually ये होता है कुछ कंपनीज़ की कि भाई इसका इंडस्ट्री वर्टिकल तीन है, तो आप ये कहेंगे कि भाई मेरा साल का रेवेन्यू एक करोड़ है और मैंने मल्टीप्लाई बाय थ्री कर दिया तो तीन करोड़ हो गया।
हम्म हम्म। हम्म। सही।
इस तरह वो एक अंदाजे से वैल्यूएशन आ जाती है। But there are other scientific as well as real mathematical calculations that valuation बनाती है। उसमें ज़ाहिर है फाउंडर की अपनी एक्सपीरियंस, प्रोडक्ट की इंडस्ट्री, इंडस्ट्री की ग्रोथ, टीम कैसे बना दी है, किस जोग्राफी में काम कर रहे हैं, Pakistan की अलग डायनामिक्स है, दुबई की अलग डायनामिक्स है, and so on. So valuation important इसलिए होती है कि वो कंपनी की मालियत बताती है कि भाई मैं एक करोड़ की कंपनी हूँ, मैं बीस परसेंट अपना स्टेक जो है वो उस पर इन्वेस्टमेंट मांग रही हूँ तो एक करोड़ का बीस परसेंट बीस लाख रुपए, और वो फिर इन्वेस्टर उस हिसाब से फिर उसको वैल्यू करके देता है।
हम्म हम्म। ठीक। अच्छा सर, मैं बिल्कुल शॉर्ट में अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें कि वीसी क्या होता है, उसका रोल क्या होता है आ, और क्या ये डिफ्रेंशिएट करता है Incubation से और उसका क्या उसमें हम
सो Incubation सेंटर्स तो बेसिकली एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट करने की एक ऑर्गेनाइजेशन आ गई ना, ई एस ओज। वी सीज जो हैं Venture Capitalist, वो Incubation सेंटर्स के साथ भी काम करेंगे, एक्सेलरेटर्स के साथ भी काम करेंगे, इंडिपेंडेंटली भी करेंगे। अगर आप किसी Incubation सेंटर में नहीं भी हैं और एक अच्छी startup है तो वो आपसे भी बात करेंगे।
हम्म
Venture Capitalist बेसिकली एक इन्वेस्टर है, एक इन्वेस्टर टाइप है जो बेसिकली उनके भी एल पीज़ होते हैं जो जो पार्टनर्स उनमें इन्वेस्ट करते हैं। यूजुअली वो हाई ग्रोथ कंपनीज या startup में इन्वेस्ट करते हैं। आ, कुछ उसी की एक डिफरेंट क्लास होती है इन्वेस्टर्स की जो प्राइवेट इक्विटी कहलाती है, लेकिन Venture Capitalist वो हैं जो हाई हाईली ग्रोथ बिजनेसेस या startups में पैसे डालते हैं। यूजुअली सीड लेवल के बाद सीड राउंड में या इनिशियल राउंड में आपको एक और टर्म यूज़ होती है एंजल इन्वेस्टर, जो बेसिकली एक प्राइवेट ग्रुप होता है।
हम्म
वीसीज जो है वो प्रॉपर एक कंपनी, एक कॉरपोरेशन होती है जो इन्वेस्ट करती है फास्ट ग्रोथ कंपनीज।
अच्छा असफर भाई, National Incubation Center नाम से जो इसका मतलब समझ आता है वो ये है कि एक नेशनल एक पब्लिक कंपनी है या एक पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको गवर्नमेंट सपोर्ट करती है। तो National Incubation Centre is it a government supported committee या आपकी कंपनी है या फिर इसको एक प्राइवेटली है, नाम उसका National Incubation Center है? और अगर गवर्नमेंट है तो इसके अंदर कितनी आप समझते हैं कि गवर्नमेंट की सपोर्ट मौजूद है और किस लेवल के ऊपर वो सपोर्ट कर रहे होते हैं एन आई सी?
देखें, गवर्नमेंट की तो टू हंड्रेड परसेंट सपोर्ट है because it is entirely funded by government and run by private people like us.
hmm
We are all private employees, हम प्राइवेट लोग हैं, हम प्राइवेट काम कर रहे हैं।
हम्म
गवर्नमेंट में ये है, जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो ये है कि गवर्नमेंट के पास बहुत सारे फंड्स होते हैं, गवर्नमेंट की फंड यूटिलाइजेशन होती है।
हम्म
इसी तरह गवर्नमेंट का एक इदारा है मिनिस्ट्री ऑफ आईटी का, Ignite, I G N I T, Ignite.
हम्म okay, I get it.
Ignite technology fund ministry of IT ने बनाया। Ignite is a section 42 company which works under the directives of Ministry of IT, the Federal Ministry of IT.
Hmm
उसने ये डिफरेंट Incubation प्रोग्राम्स डिफरेंट शहरों में किए। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो एन आई सीज़ की तादाद आठ हो गई है।
हम्म
चार प्रोविंशियल कैपिटल्स में, एक इस्लामाबाद में, Hyderabad में, फैसलाबाद में, और जो एरोस्पेस का स्पेशलाइज Incubation सेंटर है वो है रावलपिंडी में।
हम्म
तीन चार Incubation सेंटर्स इंशाल्लाह हम कुछ तो जल्द आपकी इस पॉडकास्ट के लाइव होने के वक्त तक भी उनकी अनाउंसमेंट्स आ रही होंगी।
हम्म
तो ये आठ तो अभी इस वक्त करंटली हैं, completely run by private people through a bidding process. तो जैसे मेरी ऑर्गेनाइजेशन एल एम के टी है, वो Hyderabad, कराची और पेशावर का रन करती है। लम्स जो मशहूर यूनिवर्सिटी है वो करा वो लाहौर का और क्वेटा का रन करती है। इसी तरह जैज़ जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद का कर रही है, इस्लामाबाद की एक नई बिड भी आ रही है, तो वो कोई नई ऑर्गेनाइजेशन हो या शायद जैज़ ही हो, वो वो बिड के रिज़ल्ट पे होगा। तो इम्पोर्टेंट ये है कि एक कंपेटिटिव बिडिंग प्रोसेस है जिसके तहत डिफरेंट प्राइवेट प्लेयर्स सेलेक्टेड होते हैं और वो रन करते हैं, लेकिन completely fund monitor regular regulated by Ignite, which is a government organization.
हम्म अच्छा सर भाई, Pakistan में जो startup कल्चर है, एज़ कंपेयर मैं ना भी करूँ किसी से कंपेयर, तो इसका रेशियो इतना कम क्यों है और क्यों हम देखते हैं कि startups Pakistan के अंदर उस तरीके से ग्रो नहीं कर पा रहे जिस तरीके से उन्हें करना चाहिए? एज़ पर कि हम देखते हैं कि फ्रीलांस के अंदर Pakistan के जो डेवलपर्स हैं ख़ास तौर पे वो टॉप फाइव के अंदर आते हैं। पाकिस्तानी जो लोग यहाँ से जब जब बाहर जाके काम कर रहे होते हैं तो उनको वहाँ पे काफ़ी अच्छी उनकी ग्रोथ होती है, लेकिन यहाँ Pakistan के अंदर क्या ऐसा एनवायरनमेंट का इशू है, गवर्नमेंट लेवल के ऊपर वो इतनी अवेयरनेस नहीं है, या फिर कुछ अपने ही हमारे इंडिविजुअल्स के कुछ ऐसे गलतियाँ हैं या कुछ मिस्टेक्स हैं जो हम कर रहे हैं, startups हमारा इतना प्रमोट नहीं हो पा रहे?
I think so इसमें दोनों दोनों तीनों फैक्टर्स हैं।
हम्म।
इम्पॉर्टेंट बात यह है कि we have to be very honest as well. अभी हमारा जो इनोवेशन लेवल है ना हमारा मुल्क का, वो ज़ाहिर है हर it's not like USA, it's not like even China, Europe के मुख्तलिफ ममालिक, तो हम ग्रो कर रहे हैं इनोवेशन में भी।
हम्म।
इसलिए startups कम भी हैं कि देखें टेक्नोलॉजी अडॉप्शन भी कम है जनरली इस मुल्क में।
हम्म।
दूसरा ये आप देखें कि आपके मुल्क में टेली डेंसिटी या इंटरनेट की शरह कम है।
हम्म।
तीसरा चौथा बात फैक्टर आप देखें कि स्मार्टफोन्स तो बहुत ज़्यादा आ गए हैं।
हम्म।
Are we really tech savvy? I am not sure. Urban Pakistan तो होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता when you move out of KLI, Karachi, Lahore, Islamabad से आहिस्ता आहिस्ता आपको मोबाइल का इस्तेमाल कम मिलता है, स्मार्टफोन्स का इस्तेमाल उस सेंस में कि यानी इन अ बिगर वे कि आप ये देख सकें कि भाई लोग डे टू डे चीज़ें अपनी मोबाइल फ़ोन के थ्रू कर रहे हैं। आप इसका एक छोटे से मिसाल देख लेना, पॉइंट ऑफ सेल कितने आपके जो हैं डिजिटाइज हुए हुए हैं पूरे Pakistan में, नहीं मिलते हार्डली, आपको चैलेंज होता है। Coming from Hyderabad I can see digitization बहुत कम हुई हुई है, डिजिटली ट्रांसफॉर्म कंपनीज बहुत है। एक ये बड़ा फैक्टर है। आपने उसका कंपैरिजन बहुत अच्छा किया कि वाई फ्रीलांसर्स आर एक्चुअली एक अच्छा, they are doing a good job in Pakistan या या डिफरेंट सर्विसेज कंपनीज।
हम्म।
उसमें ये है कि वो एजुकेटेड क्लास जो है ना, उसको ये ज़रूर पता है कि एक तो depreciation of our currency unfortunately, and they know the right market, क्योंकि जहाँ एक टेक प्रोडक्ट बनाने को अपनी local market to start with कम मिलती है, इसलिए startup ज़्यादा नहीं आते कि भाई टेक्नोलॉजी इनेबल्ड कंपनीज को यूज़ ही कम करेंगे, अगर मेरी ऐप की डाउनलोड्स ही नहीं है तो मैं एक ऐप बना के करूँगा क्या।
उसको मार्केट कम दिखती है Pakistan में, इसलिए वो startup की तरफ नहीं जाता। लेकिन उसको ये पता है कि मैं एक आउटसोर्सिंग बीपीओ मॉडल में एक सर्विसेज कंपनी बनाऊंगा जहां मैं अमेरिका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक हों, उनके लिए कहीं भी ग्लोबली काम कर लूँगा। मैं वेबसाइट बनाऊँ, एक सॉफ्टवेयर बनाऊँ, सी आर एम करूँ, ई आर पीस करूँ। So I have that option कि मैं दुनिया में कहीं ना कहीं काम आ रहा होगा, मुझे मिल जाएगा। डिफरेंट कुछ नहीं होगा तो मैं मैं फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म से, फाइवर, अपवर्क से ही अपना एक गुजर बसर करूँगा, उसके पास एक चैनल मिल जाएगा।
हम्म।
जहाँ ये किया वहाँ doing business is also tough in Pakistan. एक नई कंपनी आप खड़ा करते हैं, उसको ज़ाहिर है डिफरेंट रेगुलेटर्स की तरफ से मुश्किलें होती हैं, अभी भी इतना स्मूथ नहीं है रेगुलेशन, हालांकि S E C P and State Bank and F B R are now better when I see it like eight years back, कि एक ज़रा ज़्यादा फ्रेंडली हो गए, लेकिन अभी भी बहुत सारा काम करना है।
हम्म।
तो इसके हिसाब से ये मैं कह सकता हूँ कि फ्रीलांसिंग इसलिए भी बढ़ रही है कि लोगों को आ, लोगों को काम मिल रहा है ग्लोबली, और आप समझते भी हैं मार्केट, उसमें आप देखेंगे बहुत सारा काम तो बहुत बेसिक वर्क भी है, जिसको जिसकी करने के लिए आपको ज़्यादा Skills की भी ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
Startup बनाना, और दुनिया में भी अगर आप देखें रूटीन टेक वर्क वर्सेस जो services work versus having big startups या high potential companies, high growth companies, वो कम ही होता है। Pakistan में थोड़ा सा भी टाइम आएगा जब एक तो टेक्नोलॉजी अडॉप्शन ज़्यादा होगी और थोड़ी सी इनोवेशन भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ और उनके थ्रू बढ़ेगी।
अच्छा, इससे मेरा एक बहुत बेसिक सा सवाल है। आपने जो मैंने आपकी बात समझी कि वो ये है कि हम पे टेक्नोलॉजी अडॉप्शन नहीं है। अब इसका एक सिंपल सा एक सवाल ये है कि क्यों Pakistan से जो लोग जाते हैं they never reach that position जो एग्जीक्यूटिव्स की पोजीशंस होती हैं। इंडिया के हम देखते हैं टॉप टेन कंपनीज़ की अगर देखें तो टॉप जो टेन है उसमें से एट कंपनीज ऐसी हैं जिनके सी ई ओज इंडियन हैं। Pakistan का क्यों बंदा जो यहाँ से जाता है वो मैनेजर पोजीशन से आगे किसी एग्जीक्यूटिव पोजीशन भी नहीं जा सकता, जबकि वहाँ पे उसको एनवायरनमेंट भी मिल रहा है, वहाँ पे एडॉप्शन भी है, वहाँ पे सारी चीज़ें भी हैं। तो किस वजह से हम लैक कर रहे हैं कि हमें वहाँ पे सब कुछ मिलने के बावजूद भी हम उस चीज़ में एक्सेल नहीं कर पा रहे?
तो कुछ तो ज़ाहिर है इन्वायरमेंट है उनकी, एक तो it's a big come country right, India बहुत बड़ी मुल्क है।
हम्म।
खैर उसको जस्टिफाई नहीं कर सकते बड़ा मुल्क है तो Pakistan भी बड़ा मुल्क है, पाँचवा बड़ा मुल्क है, लेकिन एक तो उन्हें ये एडवांटेज मिलता है कि उनके नंबर्स हमसे ज़्यादा हैं, एक।
हम्म।
दूसरा ये कि इस पर बड़ी रिसर्च भी हुई है, इस पर एक कंपैरिजन भी लोगों ने किया है। इंडिया के दो बड़े इदारे बन गए इंडिया में, एक है आईआईटी और आईआईएम।
आईआईएम और आईआईटी के अगर हम वो एक बड़ा मशहूर शो आता है शार्क टैंक इंडिया, अगर उसके आप इवन जो जो शार्क्स बैठे हुए हैं या जो एंजल इन्वेस्टर्स या जो लोग इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, अगर आप उनकी प्रोफाइल्स भी देखेंगे ना तो उनमें से बहुत सारे लोग आईआईटी और आईआईएम के ग्रेजुएट्स हैं।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो ऐसे इंस्टीट्यूट बन गए कि वो सिर्फ एक एरिया में नहीं है, they are at different cities of India with an I with a clear cut goal के आईआईटी और आईआईएम को बेस्ट लेवल के innovators, thinkers, leaders, business leaders, technology leaders produce करने। तो एक तो इदारे ऐसे बन गए कि जो पूरे मुल्क में आ, हमारे यहाँ एक यूईटी का कॉन्सेप्ट है कि भाई university of engineering technology Peshawar भी होगा अगर, तो यहाँ कराची में एनईडी होगा, लाहौर का यूईटी होगा। इसी तरह उनको और ज़्यादा लेवल पे यूनिवर्सिटीज़ को होना चाहिए कि जिनका ग्लोबल माइंडसेट हो। इसी तरह बिजनेस स्कूल्स हों, अगर आईबीए, आईबीएस कराची, सक्खर, हर जगह पे हो। तो एक तो ये फ़र्क है। दूसरा ज़ाहिर है एक्सपोजर का फ़र्क है। आम, बहुत सारे इंडियन या डिफरेंट मुल्कों के लोग आ, वो एक्सपोजर पहले ले चुके हैं, जो हमारा आ, कोई बाहर का आप कह रहे हैं एक्सपैट, वो स्ट्रगल करके अपनी पहले जॉब गारंटी करता है, उसको एक्सपोजर नहीं होता अपनी तरफ, तो वो जल्दी फिट इन होना उसको चैलेंज आता है।
हम्म। हम्म।
And then basic skills as well, we have to be very clear about it कि ये जहाँ टेक Skills और जहाँ इनोवेशन एक तरफ है, वहाँ कम्युनिकेशन Skills वहाँ वो भी फ़ायदा देती हैं।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है, बहुत सारे बड़े पाकिस्तानियों ने, बहुत सारों ने नाम दिया है। आप पेटी सफ़ान शाह एक बहुत बड़ा नाम है, इदरीस कोठारी एक बहुत बड़ा नाम है, कैवियम एक कंपनी है रागिब हुसैन की, फाइव बिलियन डॉलर तक पहुंची, एनईडी का ग्रेजुएट कराची का, तो उन्होंने भी नाम लिया है। ज़ाहिर है वो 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 लेवल नहीं है शायद उस पर कि हम डायरेक्ट कंपैरिजन करें, बट ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सिलिकॉन वैली में या अदरवाइज़ पाकिस्तानियों का नाम नहीं है।
हम्म।
इंशाल्लाह विद टाइम। हाँ, उसकी वजूहात में से मैंने जैसे बता दिया कि बड़े इदारे नहीं हैं, यूनिवर्सिटीज़ नहीं हैं, वो एक्सपोजर नहीं है। आ, जैसे ये टाटा कंसल्टिंग कंपनी जो है वो वन इतने हज़ारों, मेरे ख्याल से तो हज़ारों नहीं, अब शायद लाखों में एम्प्लॉयज़ हो गए होंगे, मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं पता। तो इस तरह ये भी नहीं हुआ कि कोई कन्वेंशनल बिजनेसेस हमारे जो बड़े बड़े नाम हैं उनकी बड़ी बड़ी टेक कंपनीज बन चुकी होती हैं ऑलरेडी Pakistan में, जो ये सारा टैलेंट इतना पॉलिश कर रही होती कि वो मुल्क से बाहर भी जाएं तो वो फिट इन हो जाएं कहीं भी। तो ये भी फैक्टर।
अच्छा, आपको नहीं लगता मैं थोड़ी सी अपने अगर उसमें रिसर्च, अपनी रिसर्च थोड़ा उसमें ऐड करूँ, हमारे पास कंपनीज कन्वेंशनल बिजनेस इसलिए भी नहीं बन पाए कि हमारे पास गवर्नमेंट लेवल के ऊपर स्टेबिलिटी नहीं थी। जैसे अगर मैं बात करूँ नाइनटीन सेवेंटीज़ के से पहले नाइनटीन सिक्सटीज़ में बहुत सी ऐसी कंपनीज थी जो अगर मैं उस ज़माने के बंदे से बात करूँ तो कहते हैं यार आज वो अगर होती तो आज वो एक शायद एक बिलियन डॉलर का कंपनी होती। लेकिन उस टाइम पे फिर सेवेंटीज़ के अंदर नेशनलाइजेशन आ गई, उन्होंने सारी कंपनीज़ को जो है वो अपने टेक ओवर कर लिया। तो आपको लगता है कि गवर्नमेंट लेवल के ऊपर जो हमें एक डीमोटिवेट किया गया, और जैसे इंडिया की मैं बात करूँ तो 1991 के बाद जब मनमोहन सिंह उनके जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने जो अपने पोटेंशियल जो उनके कैंडिडेट्स हैं उनको बाहर भेजा, बाहर का एक्सपोजर इंडिया ने खुद अपनी बाहर लोगों को सेटल किया, एक्सपोजर दिलवाया, और जब वो वापस आके अपने पास startup लॉन्च किए उन्होंने करा अपने इंडिया में, तो अब वो वो रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं जो रिजल्ट शायद हम कभी ना प्रोड्यूस कर पाए या अगले बीस पच्चीस साल तक मुश्किल है।
ये तो बहुत ज़रूरी है consistency of policies cost of doing business आपकी ओवरऑल गवर्नेंस स्ट्रक्चर मतलब ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस ये सारे फैक्टर्स तो ज़ाहिर है बहुत इंपॉर्टेंट है एंड राइटली पॉइंटेड आउट मैं मुझे इस तरह उस सेंस में मैंने uh, <clears throat> इसकी एनालिसिस नहीं की लेकिन I think so मेरे ख्याल से इन इंडिया के केस में आप ये भी ज़रूर देखें कि एक तो टाइम रहा पॉलिसीज़ कंसिस्टेंट रही दूसरा उनका एजुकेशन लेवल भी बढ़ाना साथ में तो वो फैक्टर्स आ गए।
हम्म।
हमारे केस में ज़ाहिर है वो डिस्टर्बेंसेस रही रहती हैं। हर मुल्क जो कंसिस्टेंट रहा है अपनी पॉलिसीज़ में उनको आसानी हुई है। बट I think so हमें आ, इस वक्त जो पुराना हो गया वो हो गया। लेट बाईगॉन्स बी बाईगॉन्स लोग कहते हैं ना गुजर गया जो टाइम I think so अभी हमारे लिए इतना मुश्किल नहीं है कि हम ये कहें कि भाई हम अपना आ, हमारे भी बहुत बड़ी एक एक्सपैट पॉपुलेशन है और हम उस ब्रेन ड्रेन नहीं कह सकते हम गेन भी कर सकते हैं उसको।
हम्म। हम्म।
I think so more of a structured approach चाहिए होगी हमें और ये वाले आपने फैक्टर्स बिल्कुल सही आइडेंटिफाई किए हैं कि पहले जो ऐसी पॉलिसीज़ थी जिसमें स्पेशली नेशनल नेशनलाइजेशन को तो आ, बहुत सारे बिजनेसेस रह गए। इवन अगर आप देखें तो Pakistan से बहुत इमर्जिंग बैंक्स आ रहे थे बीसीसीआई उसका नाम है उसका फैक्टर हुआ उसका एक तरह से demise of B M B C C I एक बहुत बड़ा फैक्टर है।
हम्म।
बीसीसीआई के ही थ्रू आप सोचें कि Pakistan में एक टेक का भी रिश्ता है वो ये है कि फास्ट जो यूनिवर्सिटी it was is used to be BCCI FAST कहते थे उसको।
hmm. अच्छा।
सो फास्ट के बनने में भी आ, आगा साहब का आ, एक रोल है जो जो पायनियर थे of of building this wonderful institution BCCI तो यस फ़र्क पड़ता है कि आप कितना सपोर्ट दे रहे हैं बट अब क्योंकि जब रिच मतलब अब इस डिजिटल एज में आ, हर हर दिन इम्पोर्टेंट हो गया और ऑब्सोलीट हो जाती है टेक्नोलॉजी पहले नहीं हुआ तो अब हम कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा सुबह इससे जो मैं सवाल एक चीज़ ज़हन में आई है कि आ, आपको नहीं लगता कि Incubation से ज़्यादा यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर हमें काम करने की ज़रूरत है कि हमारा बेस जो है, जो हमारा स्ट्रक्चर रेडी हो रहा है, जो बेस है हमारी उसकी, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, उनके अंदर हम ज़्यादा काम करें बनिस्बत इसके हम Incubation और startup के ऊपर जाएं कि वो बेस ही ऐसी बन जाए कि वो जब बाहर निकले यूनिवर्सिटी से तो उनके पास इतना अच्छा एक्सपोजर मिला हुआ हो कि वो अपनी उनका बेस इतना अच्छी बनी हुई हो कि वो फिर खुद ही जो है वो उस तरीके से एक्सेल कर रहे हैं। जैसे आपने इंडिया का बताया कि उनको आईआईटी और जो सारी यूनिवर्सिटीज़ उनकी है वो एक टॉप उसमें आती हैं, तो वो खुद ब खुद उनको एक्सपोजर मिलता रहा। आपको लगता है इसके अंदर यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर काम करने की ज़रूरत है?
हाँ, पहले तो Incubation का मैं इस सेंस में कहूँगा कि Incubation क्या है। Incubation NIC सिर्फ आठ है इतने बड़े मुल्क में, पाँचवा बड़ा मुल्क है दुनिया का।
हम्म
सो startup incubation भी बहुत बेसिक है।
हम्म
जो आप कह रहे हैं वो तो एक बहुत बड़ा लार्जर एजुकेशन पॉलिसी का हिस्सा होना चाहिए, not only universities and colleges, right from the school. पर अगर स्कूल में दुनिया भर में एक हाई लेवल पे बच्चों की कोडिंग की बेसिक्स बेहतर हो गई हैं और हम पता नहीं क्या क्या देख रहे हैं दुनिया में, एट्थ ग्रेडर क्या क्या कर रहा है, हम तो इक्विप्ड ही नहीं है ना उस लेवल पे। हमारा तो फिर करिकुलम के मसाइल हैं, हमें तो बहुत ज़्यादा अर्ली इंटरवेंशन करनी है। दूसरा ये कि हम कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में तो बहुत ईज़िली बहुत सारी बातें कर लेते हैं जो कि पाक मतलब Pakistan की 80 परसेंट नहीं तो इवन 60 परसेंट पॉपुलेशन जो है, 60 परसेंट पॉपुलेशन तो वो समझ भी नहीं पा रही है। मैं इसलिए परेशान होता हूँ कि मैं देखता हूँ कि इस डिजिटल दौर में Pakistan के बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ सिर्फ टू जी आ रहा होता है, थ्री जी भी नहीं है। तो वहाँ हम स्मार्टफोन का क्या यूज़ करेंगे जहाँ थ्री जी नहीं होगा। So problem is at the very grass root level. And yes, आप जो यूनिवर्सिटीज़ कह रहे हैं वही वाली बात है कि जैसे अल अज़हर यूनिवर्सिटी बनी, उसने लीडर्स बनाए बहुत सारे, या दुनिया भर में जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ बनती हैं सबको सब कहते हैं कि भाई अगर किसी किसी वायरस के अगेंस्ट एंटी वायरस आना है वो यूनिवर्सिटी से आएगा।
हम्म
अगर गूगल के जो दोनों फाउंडर्स थे वो आपस में मिले इसलिए कि वो पीएचडी कर रहे थे, ये लोगों को नहीं पता होता। लोग समझते हैं कि एकेडमिया, हाँ, सर्जी सर्जी ब्रिन और लैरी लैरी पेज का एकेडमिक बातचीत हुई थी, ये this was a thesis that eventually became Google.
हम्म
तो ये वाली चीज़ लोगों को नहीं पता होती। लोग लोग एकेडमिया को अनफॉर्चुनेटली वो अहमियत नहीं मिलती हमारे मुल्क में।
हम्म
एकेडमिया ही तो जहन चेंज के, जो जो उर्दू का बड़ा मुश्किल सा लफ्ज़ है लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, जहन साजी। If you want to make people understand, लोगों को जहन बनाना है तो एकेडमिक्स ही करेंगे, एकेडमिया और वो नॉलेजेबल सोसाइटी करेगी।
ठीक।
बड़ा इंपॉर्टेंट है।
अच्छा, रीजन वाइज जो है वो कितना ज़्यादा डिफरेंस है Pakistan के अंदर? अगर मैं बात करूँ Karachi vs Lahore, चले एक टिपिकल हमारे यहाँ एक कंपैरिजन है, तो कितना ज़्यादा डिफरेंस है कराची और लाहौर की कल्चर के अंदर in terms of companies growth startups और Incubation के अंदर?
मुझे लोग जो है ना वो नाराज़ ना हो जाए मुझसे, क्योंकि ज़ाहिर है मैं अंदर से पक्का <laughs> कराची वाला हूँ। I see more growth in north of Pakistan, specially Lahore and and Islamabad, specially new budding tech companies developing and growing.
hmm
Karachi में येस, कराची में you have refined good tech professionals ज़्यादा मिलते हैं आपको, लेकिन कंपनीज की ग्रोथ आपको लाहौर में बहुत अच्छी मिल रही है, इवन इस्लामाबाद में भी।
हम्म हम्म
So Lahore is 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 very upbeat with the tech ecosystem. मतलब कराची से थोड़ा सा एक अच्छे लेवल पे मैं कह रहा हूँ कि Karachi now is a good competition in in Lahore.
हम्म
Lahore की नई इमर्जिंग कंपनीज बहुत अच्छी आ रही हैं, और अगर आप गौर करें तो लाहौर में यूनिवर्सिटीज़ ज़्यादा बनी हैं कराची के मुकाबले में आखिरी पंद्रह बीस साल में, तो लाहौर में टैलेंट अच्छा आ रहा है।
हम्म। अच्छा तो असफर भाई नेक्स्ट हम जो दो तीन सवाल हैं वो सिर्फ और सिर्फ Pakistan के अंदर जो कुछ startups हैं और एप्लीकेशंस हैं जो हम डेली लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं उनके ऊपर हम टारगेट करेंगे। तो सबसे पहले तो आप मुझे बताएं कि आपकी नज़र में, मैं बाइकिया का नाम ले रहा हूँ, लेकिन आपकी नज़र में कोई ऐसा startup है जो आगे चल के हम जिसको कंसिडर कर सकते हैं कि शायद वो जाके यूनिकॉर्न जो है वो पहले तो यूनिकॉर्न को थोड़ा डिफाइन भी कर देगा क्योंकि हमारे जो व्यूअर्स हैं उनमें से बहुत से ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगा, तो यूनिकॉर्न के लेवल के ऊपर जाके पहुंच सकते हैं।
यूनिकॉर्न वो कहलाता है, अगर आप देखें यूनिकॉर्न में एक बड़े से सींग वाला आपको दिखेगा, वो ये होता है कि वो अलग से हो, हट के हो।
हम्म।
यूजुअली यूनिकॉर्न टेक वर्ल्ड में बिलियन डॉलर कंपनीज को जिनकी वैल्यूएशन बिलियन डॉलर पे हो जाए, एक अरब डॉलर की मालियत हो जाए, उनको यूनिकॉर्न्स कहते हैं। बाइकिया आपने बोला, बाइकिया आइडियली यूनिकॉर्न Pakistan की इन्वायरमेंट में बन सकता है, बन सकता है, बना नहीं, ज़ाहिर है अभी डायनामिक्स डिफरेंट है।
हम्म।
बाइकिया का जो ख़ुद फाउंडर भी मानते हैं और बाइकिया जिससे इंस्पिरेशन भी रही है कंपनी गोजेक, G O J E K, Indonesia की है, वो यूनिकॉर्न है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
इंडोनेशिया की कंपनी है, similar model, it's a unicorn and it has spread out of Indonesia as well.
hmm.
क्योंकि अगर आप गौर करें तो ये आसियान जो रीजन है, जो Indonesia, Malaysia, then Thailand, Laos, ये वाला जो ये वाला जो एरिया है कंबोडिया वाला, इनमें एक आपस में अंडरस्टैंडिंग अच्छी है ऑफ, ज़ाहिर है उनकी ट्रेड, उनकी थाईलैंड वगैरह, इन सब की आपस की दोस्तियाँ, एशिया की साउथ ईस्ट एशिया वालों की, तो उधर एक्सपेंशन भी ज़रा आसान होती है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
गोजेक का अगर आप मॉडल देखें जिसमें उन्होंने डिफरेंट फीचर्स अब बढ़ा भी दिए, कंपनी थोड़ी सी ट्वीक भी हुआ है, लेकिन शुरू वो बाइकिया की तरह से हुआ था, वो बिलियन डॉलर बन सकता है।
हम्म।
इंडोनेशिया Pakistan दो बहुत बड़े मुल्क हैं, इंडोनेशिया भी एक बहुत बड़ा मुल्क है आबादी के हिसाब से, इकॉनमी में भी वही कुछ चैलेंजेस रहे, इवन पॉलिटिकल चैलेंजेस भी हमारी तरह रहे, तो वहाँ अगर कोई एक आ सकता है तो Pakistan में भी बाइकिया जैसा बन सकता है। Pakistan में जो सबसे ज़्यादा लोगों को उम्मीद थी वो एयरलिफ्ट से थी। एयरलिफ्ट नहीं बन सका, वो भी एक यूनिकॉर्न बन रहा था। उन्होंने ट्राई किया उनके फाउंडर्स ने, दैट्स अ स्टोरी कि why they couldn't do it. उनकी अपनी गलतियां भी हैं जो वो सामने आई हैं, कुछ लोगों ने आइडेंटिफाई भी की हैं, कुछ मार्केट के भी इश्यूज थे।
अच्छा, नेक्स्ट मेरा सवाल यही था कि एयरलिफ्ट और स्विल जैसी कंपनीज Pakistan के अंदर आई, अच्छी चली, लोगों में लोगों को उनके अंदर पोटेंशियल दिखा, लेकिन अगेन आउट ऑफ सडन बिल्कुल अचानक से हमें पता लगा कि अब वो बिल्कुल शट डाउन कर रही हैं। तो उसकी क्या रीज़न थी? क्या बैकग्राउंड के अंदर कुछ ऐसे पीछे से मैनेजमेंट इश्यूज़ थे, फाइनेंशियल इश्यूज़ थे, या फिर उनके जो फाउंडेशन है उनके अंदर आ, कुछ इश्यूज़ थे जिसके से?
तो इनका थोड़ा सा फ़र्क है। एयरलिफ्ट एक पाकिस्तानी फाउंडर्स ने Pakistan के लिए बनाई और फिर उन्होंने फैसला किया कि वो अफ्रीका में एक्सपेंड करेंगे, ख़ासतौर पर साउथ अफ्रीका में। और सर्ल जो थी वो जो मेरी मालूमात है वो इजिप्शियन लेड कंपनी है जो Pakistan में एज अ कंपनी आई, तो ये फ़र्क था।
हम्म
उनको वहाँ माला कुछ दुश्वारी हुई अपनी मुल्क में, इसलिए उनकी फिर रीस्ट्रक्चर हो गए सिविल वाले। एयरलिफ्ट में ज़ाहिर है एयरलिफ्ट को के फाउंडर्स ने भी आके ख़ुद बताई है, वो they can they can be better spokesperson for their company. लोगों ने इंडिपेंडेंटली भी एनालाइज किया है कि भाई इतनी जल्दी एक्सपेंड नहीं करना चाहिए था, इतनी जल्दी इतने सारे शहरों में नहीं जाना चाहिए था, इतना सारा आ, कुछ ऑपरेशंस कॉस्ट ज़्यादा हो गई थी, कुछ लोगों की हायरिंग के चैलेंजेस थे, डिफरेंट लोगों ने डिफरेंट किया है।
हम्म।
लेकिन देखें उससे अच्छी चीज़ भी लेनी चाहिए। एक तो ये कि हमें एज ए सोसाइटी एम्ब्रेस करें फेलियर्स।
हम्म।
भाई एयरलिफ्ट ने अगर ये उम्मीद दिला दी बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स को कि हमने आ, एक बिलियन डॉलर कंपनी बन जाना है, ये भी तो बड़ी बात है ना।
हम्म।
एयरलिफ्ट ने बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी दिया, एयरलिफ्ट ने वो वो अपने आप को ट्वीक भी किया from a ride sharing hailing kind of a van service to a delivery service बन गई, हाइपर लोकल डिलीवरी सर्विस बनी, मॉडल भी चेंज किया।
हम्म। हम्म।
इस चीज़ पर उसको क्रेडिट भी मिलना चाहिए। लेकिन यस फेलियर होते हैं, उनसे भी गलतियाँ हुई, मार्केट की भी कुछ करेक्शन हुई तो फेल हो।
हम्म। अच्छा, तो जैसे कोई startup अगर लॉस में जाता है तो उसके जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो किस तरीके से अपने लॉसेस को कवर करते हैं? एग्जिट की क्या स्ट्रेटेजी होती है और उसको किस तरीके से वो मेंटेन कर रहे होते हैं कि यार किस टाइम पे हमें एग्जिट करना है, और अगर वो एग्जिट कर जाते हैं तो वो फिर उन कंपनीज के लिए किस तरीके से लॉस कवर कर रही है?
यूजुअली जो जितने भी ये वीसी फंड्स होते हैं इनको ये high risk high return policy होती है।
हम्म। हम्म।
ज़ाहिर है वो पोर्टफोलियो वाइज इन्वेस्ट करते हैं, उनको पता है यार हमने दस कंपनियों में लगाया, उसमें से एग्जांपल दे रहा हूँ एक यूनिकॉर्न होगा, या सौ लगाया उसमें से एक यूनिकॉर्न होगा, नब्बे तो फेल होंगे। startup फेलियर रेट बहुत बड़ा है दुनिया भर में, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमें एम्ब्रेस करना चाहिए फेलियर्स को। नब्बे फीसद startup दुनिया भर में फेल हो रहे हैं, कुछ कुछ फिगर नाइन्टी फाइव परसेंट, कोई नाइन्टी कहता है, कोई एटी परसेंट परसेंट कहता है। एटी परसेंट भी आप सोचें तो एक बड़ा रेट है फेलियर का। तो फेलियर के लिए वो फिर अपना पोर्टफोलियो ऐसा बनाते हैं कि जिसमें पोर्टफोलियो के ज़रिए डिफरेंट कंपनीज में इन्वेस्ट करें, कुछ हाई रिस्क हों, कोई उससे ज़रा कम लो रिस्क हों, उस पोर्टफोलियो को मैनेज करते हुए मुख्तलिफ डाइवर्स इन्वेस्टमेंट्स करके वो अपने आप को मैनेज करते हैं एंड then they hope कि उसमें से कोई एक सुपर हिट होगा जो पूरे का पूरी कवर कर लेगा।
अच्छा, मैं नाम ना लिए बगैर कुछ startups के बारे में आपको एक हिंट दे देता हूँ कि कुछ ऐसे हमारे यहाँ startups हैं जिन्होंने फॉर ग्रांटेड ले लिया कि फ़ंड्स हमें मिल रहे हैं, तो उसका हम इलीगल कहूँगा या अनलॉफुल आपका एक यूज़ कहूँगा कि उन्होंने यूज़ करना शुरू किया, एक्सेस हायरिंग की और उसके बाद जो है वो मतलब पैसे इन्वेस्टर से निकालते रहे एंड uh, फिर अचानक से एग्जिट हो गए, लॉस मेकिंग बिल्कुल बंद कर दिया। तो उसमें आपको लगता है कि कल्चर हमारे यहाँ जो एक लालच का और इस चीज़ का कल्चर है वो ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रहा है इन सब?
देखिए, फाउंडर्स ग्रीड तो है।
हम्म
अब इसमें वो जो कहते हैं ना वेट करना, देखना, ये तो इन्वेस्टर को भी देखना चाहिए।
हम्म हम्म।
आ, आप अपना स्टडी करते हैं, आप ड्यू डिलिजेंस का जो लफ्ज़ यूज़ होता है, you study a company, you study their founders, you analyze and then you invest. Unfortunately ये हुआ है, लेकिन बहुत सारे बहुत क्लीन चिट भी है जो अच्छा काम कर रहे हैं, आ, वो मार्केट की वजह से लॉस में चले गए। सो ड्यू डिलिजेंस का एक्ट बहुत ज़रूरी है, वो हर हर इन्वेस्टर को करना चाहिए।
अच्छा, जैसे मैं फास्ट मूविंग सर्विसेज के बारे में बात करता हूँ, फूड पांडा हो गया, इनके अंदर जो हमें दिखता है वो हद से ज़्यादा कैश बर्न है, यानी कि मैं अगर इनका प्रॉफिट रेशियो देखूँ वो शायद अब तक प्रॉफिट में ना या तो ना आए हैं या तो फिर बहुत मिनिमम होगा या दूसरे डिपार्टमेंट से आ रहे होंगे। तो फिर इसके बावजूद इन्वेस्टर्स जो है वो सालों साल से कैश बर्न क्यों कर रहे हैं और उसका क्या एक रीज़न है मेन?
इसको वो लोग कहते हैं कि भाई आप क्या आप बॉटम लाइन अप्रोच है आपकी बिजनेस की, यानी आप प्रॉफिट्स देख रहे हैं सिर्फ, या आपकी top line and bottom line approach है, यानी प्रॉफिट तो देख ही रहे हैं लेकिन टॉप लाइन से मुराद रेवेन्यूज़, तो रेवेन्यूज़ कितने बढ़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अक्सर startups जो वीसीज होते हैं वो ये कहते हैं कि हमने रेवेन्यूज़ पे पहले काम करना है, प्रॉफिट आ ही जाएगा।
हम्म।
रेवेन्यूज़ पे काम करने का मतलब ये कि आप इतना रेवेन्यू हो, इतनी बड़ी आपकी मार्केट कैप्चर हो, जो कि कुछ कंपनीज की हो गई हैं जिनके आप नाम ले रहे थे कि भाई पूरी मार्केट ही आपकी है।
हम्म, जी।
जब पूरी मार्केट आपकी हो गई और जो दूसरे छोटे प्लेयर्स आपके करीब भी नहीं हैं, then you'll start to slightly tweak your model और एडजस्ट योर मॉडल के you start making money, you cut cost, आप अपनी ऑपरेशनल एफिशिएंसी बढ़ा देते हैं। आइडियली यही होता है दुनिया भर में, एंड then आप फिर प्रॉफिट्स बनाना शुरू कर देते हैं।
हम्म।
तो from a market capture strategy, from a revenue top line approach to a bottom line approach, जहाँ वो फिर प्रॉफिट देखते हैं, ये भी इसी तरह देख रहे होंगे। मैं मैं उनकी स्ट्रैटेजी बोर्ड में तो नहीं हूँ, लेकिन आइडियली यही है कि you you build company this way कि आप पूरा मार्केट कैप्चर कर लें, हाई रेवेन्यूज़ हों।
जी। हम्म।
जो हाई रेवेन्यूज़ हैं वो फिर उन उस पूरी मार्केट कैप्चर को देखते हुए ही उनकी वैल्यूएशन बनती है। आप इसको इस तरह लिंक करें। उसका फाइनेस्ट एग्जांपल है करीम की एक्विजिशन जो ऊबर ने की। करीम गालबन अगर मैं सही हूँ तो तीन बिलियन डॉलर पे की वैल्यूएशन पे एक्वायर हुई है। गलत हो शायद तीन से पाँच बिलियन था, शायद तीन बिलियन वैल्यूएशन पे थी। वो यही था कि करीम उन एरियाज़ पे ऑपरेट बहुत सारी जगहों पे कर रही थी जहाँ ऊबर इतनी बड़ी सक्सेस नहीं थी, जैसे कि करा जैसे कि Pakistan एंड नॉर्थ अफ्रीका।
हम्म। बिल्कुल।
तो आ, वो भी प्रॉफिट तो नहीं बना रही थी, येट ऊबर एक्वायर्ड इट क्योंकि उसने मार्केट शेयर ले ली।
अच्छा, आप दराज एंड फूड पांडा जैसी जो कंपनीज हैं, इनका क्या Pakistan के अंदर फ्यूचर दिख रहे हैं? क्योंकि ये दोनों जो है वो फंडेड बाय सम इंटरनेशनल आपकी एजेंसीज हैं या कंपनीज के साथ है, तो इनका क्या फ्यूचर है Pakistan के अंदर? Are they going towards unicorn Pakistan के अंदर रहते हुए, या फिर uh, इसी तरीके से चलते रहेंगे जैसे चल रही हैं?
I think इसमें इसमें ये क्योंकि देखिए कुछ फैक्टर्स तो एक्सटर्नल होंगे।
कैश पर हम्म
मुझ वही वाली बात है कि मैं I don't have their financial numbers, मेरे पास उनकी बैलेंस शीट, इनकम स्टेटमेंट्स वगैरह नहीं है कि वो किस किस लेवल पे चल रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है सर्टनली उन्होंने मार्केट तो कैप्चर कर ली है, नाम तो बड़े हैं, ये Business तो इनके पास है।
हम्म जी।
ये इम्पोर्टेंट है कि उनकी जो जो पेरेंट कंपनीज हैं, रॉकेट या जो दूसरे नाम है बड़े, वो कि डिलीवरी हीरो है जैसे उनके केस में, ये किस लेवल पे उनके अपने हालात कैसे हैं।
हम्म
बहुत दफ़ा ये होता है कि रीजनल लेवल पे ये फैसला हो जाता है कि since we don't see much of a potential in this area then we have to invest या डाइवेस्ट, या हमें यहाँ से चले जाना है। तो ये फैसला तो वहीं होगा, जर्मनी पे हो रहा है ये फैसला। अभी तो I see them as good thriving companies because अच्छा हो बुरा हो they have captured the market, so it's it's a big thing कि आपने मार्केट ही आपकी हो गई है, ई कॉमर्स आपकी है तो डिलीवरी आपकी है, इस तरह जहन में तो यही आता है।
अच्छा, दो लास्ट हमारे सवाल आते हैं इसके अंदर। एक ये है कि आप रिसेंटली एक एग्जांपल सेट हुई कि डाटा हैक हुआ एक एप्लीकेशन का। Pakistan के अंदर इन जैसी ऐप्स जितनी भी हैं जो हम यूज़ कर रहे होते हैं, जो बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं, एक्सेस यूज़ हमारा होता है, ख़ासतौर पर कराची के अंदर मैं बात करूँ, तो ये क्या एक चीज़ मिस कर रही है जिसकी वजह से ये अपनी सिक्योरिटी को बेहतर नहीं बना पा रहे हैं, जिस वजह से कस्टमर का डाटा लीक हो रहा है और उसकी वजह से कस्टमर भी सफ़र कर रहा है और फिर बाद में उस एप्लीकेशन की जो ग्रोथ है उस पर भी इम्पैक्ट आता है।
आपने जिस कंपनी का बताया बगैर उसके नाम लिए हुए, उनकी क्लैरिफिकेशन ये आई कि ये थर्ड पार्टी को जिसको हमने मैनेज करने के लिए दिया हुआ था उसकी तरफ से हुआ है।
जी।
टू बी ऑनेस्ट ये एक अच्छी अच्छी क्लैरिफिकेशन नहीं है, क्योंकि मैं as as a as a consumer as a customer मेरे ये मेरा कंसर्न नहीं है कि आप थर्ड पार्टी से कर रहे हैं ख़ुद कर रहे हैं आप क्यों हो रहा है डेटा ब्रीच मुझे अपने डेटा से मतलब है मेरा डेटा गलत इस्तेमाल ना हो।
हम्म।
देखिए इसमें भी वही होलिस्टिकली सोसाइटी पे देखना पड़ेगा। Information security cyber security generally is not a priority for most of the companies. Even tech companies has have very few people जो कि साइबर सिक्योरिटी के लोग हों। आपको ये ताज्जुब होता है कि यार आप ये टेक कंपनी इनके पास साइबर सिक्योरिटी के लोग नहीं हैं। और अक्सर यही होता है कि हैक हो गया उसके बाद उनको ख्याल आया उन्होंने किसी बग बाउंटी वाला हिसाब कि किसी बड़े उसको जो होता है ना वाइट है उसमें हैकर को बुलाया और उसने आके सॉल्व किया। इस तरह ये तो बिल्कुल ही कहते हैं ना एडहॉक बेसिस पे अपनी अपनी साइबर सिक्योरिटी को देखना है। तो generally cyber security needs to be improved overall और वो कंपनीज़ को भी ये देखना है। वी एज कस्टमर्स और consumers of these apps these platforms हमें भी अपनी आवाज़ उठानी चाहिए कि यार आर हमारा डेटा सेफ़ है आपके पास या नहीं है। हम भी इसको वैल्यू ज़रा ज़्यादा देने लगे। हम सिर्फ ये ना कहें कि जी मेरा पैसे ही जब जाएंगे तो मेरा डेटा ख़राब होगा जो टिपिकल एक फ्रॉड होते हैं बैंकिंग फ्रॉड्स या अदर बल्कि मेरे डेटा भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
तो इसको important and then regulators and governments need to ensure कि वो बेटर बेहतर सर्विस हो।
अच्छा सर भाई इकोनॉमी जो करंट कंडीशन है Pakistan की from the last one or two years इसके अंदर आप uh, कितना इम्पैक्ट देखते हैं बिजनेसेस के ऊपर startup के ऊपर ख़ास तौर पे startups और Incubation के अंदर कितना इम्पैक्ट आया इसका और किस वजह कितना उनके ऊपर डाउनफॉल इसके आया?
इम्पैक्ट तो बहुत आया है टू बी ऑनेस्ट ज़ाहिर है हमारी इस इस 2023 की इन्वेस्टमेंट्स बहुत कम हुई हैं। There are very few deals twenty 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 one twenty two were very promising ये तीन साल तो ख़ास तौर पे इकोसिस्टम के लिए बहुत बड़ी बड़ी डील्स हुई uh, बड़े अच्छी startups के लिए ख़बरें हुई लोगों का इंटरेस्ट बढ़ा Incubation सेंटर्स भी लॉन्च हुए तो वो भी इंकरेज करते रहे।
हम्म।
uh, ये संभल जाएगा टाइम लेकिन इसको हमें देखना पड़ेगा। Even global companies like Tiger Global and Kleiner Perkins जो Pakistan में आ गई थी वो भी स्ट्रगल कर रही हैं ग्लोबली भी। एक तरफ ग्लोबल रिसेशन हो रहा है यूएस एंड अदर मुल्कों में फिर यहाँ थोड़ा सा इकोनॉमिक्स अनसर्टनिटी चल रही है। इंशाल्लाह बेहतर टाइम आएगा but these this one year और this six months are yes critical and tough as well.
अच्छा सर बिल्कुल लास्ट में आप भी मैसेज देना चाहेंगे अपने सुनने वालों को जो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स हैं या कोई भी Incubation के हवाले से कोई भी मैसेज कि वो आप तक किस तरीके से Incubation में आ सकते हैं, कोई भी मैसेज आप जनरली देना चाहें।
देखिए, यूजुअली जितने भी एन आई सीज़ हैं ना किसी भी शहर में हो, मैंने बताया आठ हैं Pakistan, ज़्यादातर वॉक इन है।
हम्म
आप कराची में देख रहे हैं, आप N I C Karachi, N A D university में आप वॉक इन करें, सिंध यूनिवर्सिटी के सिटी कैंपस में Hyderabad वाला है, लम्स वाला, इसी तरह ब्यूटम्स में एन आई सी क्वेटा है, और ये सब वॉक इन है। यहाँ आप आ सकते हैं, मिल सकते हैं, देख सकते हैं startups कैसे काम कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी Incubation कैसे हो रही है। तो ये एक तो पहले अपना एक्सपोजर लें।
हम्म
दूसरा, जनरली लोग अपनी Skills पे काम करें। आजकल दुनिया गिग इकॉनमी बढ़ रही है, Skills वाले लोग जिनकी Skills हैं, ख़ासतौर पे न्यू Skills हैं, उस उसको आप ले लेने के मौके बढ़ रहे हैं आपके, क्योंकि हर चीज़ डिजिटली अवेलेबल है।
हम्म। हम्म
तो अपनी Skills बिल्ड करें। इवन जो लोग फ्रीलांसिंग कर रहे हैं वो भी ये सोचें कि आज शायद मैं पचास डॉलर का जो गिग कर रहा हूँ या पचास साठ सत्तर सौ पे हूँ, मैं हज़ार डॉलर कैसे पहुँचूँ, मैं वैल्यू कैसे क्रिएट करूँ।
हम्म।
हमें ज़्यादा Pakistan को इस वक्त वैल्यू क्रिएशन की ज़रूरत है, और यूथ को भी अपनी Skills, वो कहते हैं ना फ्यूचर ऑफ वर्क, आगे दुनिया किस तरह काम करेगी, उसको देखते हुए जो नई Skills की ज़रूरत है उस पर काम करें तो इंशाअल्लाह फ्यूचर ही फ्यूचर है।
Azfar भाई, thank you for being part of this show और हमें बहुत कुछ सीखने को मिला और I am very much sure कि व्यूअर्स को भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमें लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा हमें इंस्टाग्राम के ऊपर, और कमेंट में लाजमी बताइएगा कि कोई सवाल जो आप इनसे पूछना चाहते हो, जो हम नेक्स्ट कभी हम इनवाइट करें तो इनसे लाजमी पूछें। Thank you so much.